नमस्कार मित्रों, आज की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सेकंड ग्रेड और REET के लिए जो तैयारी कर रहे हैं संस्कृत विषय से, उनके लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम आपको बताने वाले हैं वर्ण विचार। इससे पहले हमने जो क्लास आपको बताई थी वो बताई थी माहेश्वर सूत्रों से संबंधित, यानी माहेश्वर सूत्रों की हमने पूरी क्लास आपकी रखी थी इससे पहले की, उसमें सारी डिटेल आपको बताई थी। आज हम बात करने वाले हैं वर्ण विचार, ठीक है। तो यहां पर आप वर्ण विचार में वर्ण समझेंगे, पूरे के पूरे जितने भी हमारे वर्ण होते हैं, वर्णों से संबंधित जो भी आपके प्रश्न बनते हैं वो इसमें शामिल हो जाएंगे। आज के बाद में आपका वर्णों से रिलेटेड कोई भी प्रश्न गलत नहीं होगा, चाहे आप सेकंड ग्रेड की तैयारी करो, फर्स्ट ग्रेड की करो, चाहे आप REET की तैयारी करो, सभी के लिए बराबर ये आ, सबके लिए समान रूप से लागू रहेगा। तो चलिए आज का टॉपिक रहेगा, जैसे कि मैं टॉपिक लिख देता हूं, आप भी अपना टॉपिक लिख सकते हैं, वर्ण विचार है, ये हमारा टॉपिक रहेगा। इसमें वर्णों के बारे में विचार किया जाएगा, कितने वर्ण होते हैं, कौन-कौन से वर्ण होते हैं, वो हम सारा कुछ इसमें जानेंगे। दोस्तों इसको हम यूं कह सकते हैं कि वर्णमाला के विषय में इसमें हम पढ़ने वाले हैं। वर्णमाला, और वर्णमाला किसकी है? संस्कृत की वर्णमाला के विषय में हम पढ़ने वाले हैं इसमें, ऐसे आप समझ सकते हैं, ठीक है। एकदम आसान तरीका से समझाऊंगा मैं, कोई भी विद्यार्थी समझ सकता है। अब देखिए, जो वर्णमाला है हमारी, उस वर्णमाला को हम दो जगह विभक्त करते हैं। कितनी जगह? दो जगह विभक्त करते हैं। एक तो वर्णमाला होती है हमारी माहेश्वर सूत्रों के अनुसार, वर्णमाला अलग होती है। इसके अलावा दूसरी वर्णमाला हमारी होती है हमारी पाणिनीय शिक्षा के अनुसार। तो ऐसे करके दो विभाग हो गए अलग-अलग वर्णमालाओं की। तो यहां पर मैं ऐसे करके लिख देता हूं दोनों को, जिससे कि हम दोनों को समझ लेंगे अच्छे से। देखिए, एक जो वर्णमाला है हमारी, वो एक तो हो जाती है माहेश्वर सूत्रों के अनुसार, आप लिख सकते हैं माहेश्वर सूत्रों के अनुसार, ठीक है। एक तो ये वर्णमाला हम समझेंगे, दूसरी जो वर्णमाला हम समझेंगे वो समझेंगे पाणिनीय शिक्षा के अनुसार। तो यहां पर आप नोट कर सकते हैं पाणिनीय शिक्षा के अनुसार, ठीक है। ऐसे आप इसको नोट कर लेंगे। तो ऐसे करके वर्णमाला दो विभागों में विभक्त हो जाती है। एक तो माहेश्वर सूत्रों के अनुसार वर्णमाला हमारी रहती है, एक पाणिनीय शिक्षा के अनुसार हमारी वर्णमाला रहती है। अब यहां पर आप देखेंगे माहेश्वर सूत्रों के अनुसार जो हमारी वर्णमाला होती है उसको हम लौकिक रूप कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? लौकिक रूप, लौकिक रूप, ठीक है। ये जो होती है वो लौकिक रूप में होती है, ऐसे आप समझ सकते हैं। और जो पाणिनीय शिक्षा के अनुसार वर्णमाला की हम बात करेंगे, ये वैदिक प्रक्रिया में काम आती है, ऐसे आप समझ सकते हैं। वैदिक प्रक्रिया में काम आती है। ठीक है, ये पाणिनीय शिक्षा के अनुसार जो हम बात करेंगे वर्णमाला की, वो वैदिक प्रक्रिया में काम आएगी, और ये जो माहेश्वर सूत्रों की हम बात करेंगे ये हमारी लौकिक प्रक्रिया के अंतर्गत काम आती है। यहां तक स्पष्ट हो गया। अब हम आगे चलते हैं। सबसे पहले हम इसका अध्ययन करेंगे माहेश्वर सूत्रों के अनुसार जो हमारी वर्णमाला है उसके बारे में डिटेल से समझते हैं सब कुछ। तो यहां तक तो केवल मैंने ये बताया है डिवाइडेशन वर्णमाला का किस तरह से होता है दो विभागों में। उसके बाद में हम अब डिटेल से अध्ययन करते हैं किसका, माहेश्वर सूत्रों के अनुसार वर्णमाला क्या है, कितने वर्ण हैं, कितने स्वर माने जाते हैं। यदि एग्जाम में इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है तो उसका क्या उत्तर होगा। जैसे पूछ लिया मान लो प्रश्न स्वराः भवन्ति, इस तरह का मान लो प्रश्न आता है स्वराः भवन्ति, ठीक है, या व्यंजनानि भवन्ति, या और भी कोई सवाल किसी भी तरह का वर्णों से रिलेटेड आता है तो इसमें आप क्या जवाब लिखेंगे। इसमें आपके नौ भी ऑप्शन रहेगा और आपका तेरह भी ऑप्शन रहेगा, इक्कीस या बाईस भी ऑप्शन रहेगा। तो ऐसे प्रश्नों को भी हम यहां पर बताएंगे कि किस तरह आपको आंसर लिखना होता है और राइट आंसर क्या माना जाएगा। ठीक, तो चलिए अब हम इसको मिटा देते हैं, साफ कर देते हैं और अब हम समझते हैं माहेश्वर सूत्रों के अनुसार वर्णमाला। तो चलिए तो चलिए अब हम माहेश्वर सूत्रों के हिसाब से आपको बता रहे हैं, तो आप टॉपिक डाल लेंगे माहेश्वर सूत्रों में संस्कृत वर्णमाला। ठीक है, तो हम यहां जो वर्णमाला पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं माहेश्वर सूत्रों के अनुसार, यानी माहेश्वर सूत्रों में क्या वर्णमाला है उसके बारे में हम पूरा अध्ययन यहां करेंगे। तो देखिए, जो वर्णमाला माहेश्वर सूत्रों के अंतर्गत है, सबसे पहले उसको दो भागों में विभक्त किया जाता है। कितने भागों में? दो भागों में। देखिए एकदम आसान तरीका से समझ में आएगा आपको। सबसे पहले इसके हम दो विभाग करते हैं। कैसे कैसे? एक तो हमारे स्वर होते हैं, स्वर वर्ण होते हैं, यहां लिख सकते हैं स्वर वर्ण। यहां पर हमारे दूसरे व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण, ठीक है, स्वर वर्ण हो गए, इधर आपके व्यंजन वर्ण हो गए। सूत्रों के आधार पर हम बता रहे हैं आपको। अब यहां पर सूत्रों की बात करें हम, स्वर वर्ण जो हैं, अब सूत्रों की बात करें तो यहां पर चार सूत्र हैं हमारे जो कि स्वरों के बारे में बताते हैं। स्टार्टिंग वाले हमारे जो माहेश्वर सूत्र हैं उनमें चौदह जो माहेश्वर सूत्रों में हमारे चार सूत्र जो हैं स्टार्टिंग वाले वो स्वरों से संबंधित हैं। किससे संबंधित? स्वरों से। और जो बाद के दस हैं हमारे वो व्यंजनों से संबंधित हैं। ये तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ठीक है। ऐसे तो अब देखिए यहां पर हमारे स्वरों से संबंधित कितने हो गए, चार सूत्र हो गए। और इधर यदि हम व्यंजनों की बात करें तो यहां पर हमारे कुल दस सूत्र हैं। कितने हैं? दस सूत्र हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे चलिए। आगे यदि हम इन चार सूत्रों के आधार पर Maheshvar सूत्रों में जो हमारे स्टार्टिंग के चार सूत्र हैं, उन चार सूत्रों के आधार पर यदि हम स्वरों की बात करें तो कुल स्वर हमारे नौ होते हैं, इसमें नौ स्वर। ठीक, और इधर यदि हम व्यंजन की बात करें तो यहां पर आपके तैंतीस व्यंजन होते हैं, तैंतीस व्यंजन होते हैं। कितने? तैंतीस व्यंजन होते हैं। ठीक है, यहां तक। तो यहां देखिए तैंतीस व्यंजन हो गए और इधर आपके नौ स्वर हो गए। क्लियर है? अब आगे चलते हैं, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे चल रहे हैं कि जो हमारे नौ स्वर हैं, इन नौ स्वरों का भी विभाजन होता है। फिर नौ स्वर को भी अलग विभाग किया जाता है। इन नौ स्वरों को दो जगह विभक्त किया जाता है। कितनी जगह? दो जगह। कैसे? देखिए मैं आपको बताता हूं। इनका विभाजन दो तरीका से किया जाता है। एक तो मूल स्वर, एक तो इसमें हम कह सकते हैं मूल स्वर, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वर, ठीक है, या तो आप मूल स्वर कहो या ह्रस्व स्वर कहो। और इधर आपके दीर्घ स्वर हम कह सकते हैं, दीर्घ स्वर, या फिर आप कह सकते हैं संयुक्त स्वर, या कह सकते हैं संधि स्वर, ठीक है, या कह सकते हो मिश्रित स्वर। ये सब नाम दीर्घ स्वर के ही हैं। या तो दीर्घ स्वर कहो या संयुक्त स्वर कहो या संधि स्वर कहो या मिश्रित स्वर कहो, एक ही बात है, कोई अलग अंतर नहीं है। अब बात आती है कि मूल स्वर कितने हैं। प्रश्न डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि मूल स्वराः कति भवन्ति, मूल स्वर कितने हैं। तो आपको यहां पर मूल स्वर ध्यान में रखने होंगे पांच। मूल स्वरों की जो संख्या है वो पांच है दोस्तों। कितनी है? पांच। मूल स्वरों की संख्या कितनी है? पांच स्वर। कितने हैं? पांच। अब देखिए इधर हम देखते हैं कि दीर्घ स्वर कितने हैं। तो दीर्घ स्वरों की यदि बात की जाए तो दीर्घ स्वर आपके कितने हैं? चार। कितने हैं? चार। तो यहां पर आप देखेंगे पांच और चार बराबर नौ हो गए ये। तो यहां पर देखिए मूल स्वर कितने हैं? पांच। दीर्घ स्वर कितने हैं? चार। तो टोटल मिलाकर के हमारे हो जाते हैं नौ स्वर। तो ये आप स्वरों की कहानी समझ में आ गई आपके कि नौ स्वर कैसे हुए। ये ही नौ स्वर होते हैं Maheshvar सूत्रों के आधार पर, इसके अलावा कोई भी स्वर नहीं होता। ये हम Maheshvar सूत्रों के आधार पर आपको बता रहे हैं। क्लियर है? देखिए स्वर चार सूत्र हैं। चार सूत्रों में यदि हम स्वरों को देखें, काउंट करें, अ, ई, उण, री, ऋक, ए, ओंग, ऐ, औच, यहां पर यदि आप काउंट करें सभी को, अच स्वराहा, आपने एक पंक्ति सुनी होगी, अचह, अच है स्वराहा, यानी कि जो अच प्रत्याहार बनता है उसमें जितने भी वर्ण हैं उन सबको हम क्या कहेंगे, स्वर कहेंगे। और उसमें टोटल वर्णों की संख्या नौ होती है, इसलिए अचों को हम स्वर कहते हैं। तो उसमें टोटल नौ स्वर आते हैं। तो नौ का डिवाइडेशन दो तरह से, मूल स्वर पांच होते हैं, दीर्घ स्वर चार होते हैं। यदि प्रश्न आ जाता है कि संधि स्वर कौन कौन से हैं, तो यहां पर आपको संधि स्वर ध्यान रखने हैं। मैं अभी आपको बता देता हूं कि ये पांच मूल स्वर कौन से हैं, ठीक है। मैं यहां पर लिख देता हूं, बीच में स्थान है अपने पास, यहां पर देखिए मैं यहां पर लिख के बता रहा हूं आपको मूल स्वर, मूल स्वर, ठीक है। मूल स्वर देखिए, अ, ई, उ, री और री, ये आपके मूल स्वर हैं। टोटल देख लीजिए आप कितने हो गए, ये मूल स्वर आपके पांच हो जाते हैं। कितने? पांच। अब आगे चलिए आप, संयुक्त स्वर, संयुक्त या दीर्घ स्वर, संयुक्त स्वर या दीर्घ स्वर। तो संयुक्त स्वर में आपको ध्यान में रखना ए, ओ, आई और औ। कितने हो गए? ये हो गए पांच, ये हो गए चार, टोटल हो गए नौ। ऐसे तो यहां पर आपको समझ में आ गया होगा कि मूल स्वर कौन से हैं और संयुक्त स्वर कौन से हैं। क्लियर है? तो यहां तक आप अच्छे से समझ में आ गया होगा आपके कि भाई स्वर कौन कौन से होते हैं, नौ स्वर कैसे होते हैं, मूल स्वर कौन से होते हैं, दीर्घ स्वर कौन से होते हैं, इनको आपको ध्यान में रखना होता है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख सकते हैं आप, देखिए सब इसको अच्छे से, और इसको आप नोट कर सकते हैं जिससे कि आपके बिल्कुल दिमाग में फिट हो जाए, क्योंकि यहां से प्रश्न जरूर बनेगा, चाहे कोई भी एग्जाम दे लो आप, बिल्कुल अच्छे से समझना है, दिमाग में फिट कर लेना। यहां से दो तीन प्रश्न आपके निश्चित रूप से बनेंगे, तो ये प्रश्न गलत नहीं होने चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। अब इधर से मैं स्वरों को साफ कर देता हूं, फिर मैं आपको व्यंजन बताऊंगा पूरे के पूरे, ठीक है। व्यंजन, व्यंजन वर्ण कौन कौन से हैं, अब हम व्यंजन वर्णों की बात करेंगे। यहां पर स्वर वर्ण आपको बता चुका हूं। अब व्यंजन वर्ण तैंतीस जो होते हैं वो किस तरह से डिवाइड हो रखे हैं उनको हम देखते हैं। यहां पर वर्णमाला में स्वर हम पढ़ चुके हैं, अब हम व्यंजन वर्ण यहां पर देख रहे हैं। व्यंजन वर्ण, तो व्यंजन वर्ण जो है हमारे, उनको तीन जगह विभक्त किया जाता है मित्रों। कितने जगह? तीन जगह विभक्त किया जाता है। अब तीन जगह कैसे विभक्त करते हैं देखिए, तीन जगह कैसे विभक्त किया जाता है ऐसे। सबसे पहले यहां पर एक तो होते हैं स्पर्श वर्ण, स्पर्श वर्ण, एक है यहां पर अंतःस्थ वर्ण, और एक हमारा तीसरा ऊष्म वर्ण। ठीक है, देखिए व्यंजन वर्णों को तीन जगह विभक्त किया जाता है पूरी वर्णमाला के अंदर। जो हमारे व्यंजन वर्ण हैं टोटल संख्या की दृष्टि से 33 व्यंजन वर्ण हैं, इनको हम तीन जगह विभक्त करके पढ़ते हैं। देखिए एक तो है आपका स्पर्श वर्ण। स्पर्श वर्ण जो है यदि हम संख्या की दृष्टि से देखें तो टोटल 25 होते हैं। ठीक है, इसके बाद में यदि हम अंतःस्थ वर्णों की बात करें तो संख्या की दृष्टि से 4 होते हैं। ऊष्म वर्णों की बात करें तो संख्या की दृष्टि से ये भी 4 होते हैं। अब आप जोड़ लीजिए 25 और 8 मिला के 33 होते हैं कुल मिला के। अब या इनसे संबंधित जो कहानी है वो आपको समझ में आनी चाहिए। स्पर्श वर्ण 25 होते हैं। अब कौन से होते हैं स्पर्श वर्ण, तो यहां पर आपको लिखना है क से लेकर म तक के वर्ण। इसके लिए संस्कृत में एक पंक्ति है कादयो मावसानाः स्पर्शाः, आप लिख सकते हैं कादयो मावसाना, मावसाना स्पर्शाः, कादयो मावसानाः स्पर्शाः। इसका मतलब है क से म तक के जो वर्ण हैं उनको हम कहते हैं स्पर्श वर्ण। क से म तक के वर्णों को स्पर्श वर्ण कहा जाता है। अब इसमें आपके 5 वर्ग होते हैं, ऐसे आपको ध्यान में रखना है। कितने वर्ग होते हैं? 5 वर्ग। मैं यहां लिख रहा हूं, एक बार इधर से आप देख लीजिए। एक इसमें इस तरह से होते हैं कु, चू, टू, तू और पु। ये आपके 5 वर्ग हो गए दोस्तों, 5 वर्ग हो गए। कुवर्ग, कु यानी कवर्ग है, चू यानी चवर्ग है, टू यानी टवर्ग है, तू यानी तवर्ग है और ये पु यानी पवर्ग है। इसमें जो ऊ दिख रहा है उस ऊ की आपकी इत संज्ञा हो जाती है। क्या हो जाती है? इत संज्ञा सब जगह, ठीक है। इसलिए इनको हम उदित भी कहते हैं। ऊ की इत संज्ञा होने के कारण इनको हम उदित वर्ण भी कहते हैं। उदित वर्ण, उदित वर्ण भी इनको हम कहते हैं। ये प्रश्न आपके आ सकता है, पूछ लिया कि उदित वर्णाः कति भवन्ति, उदित वर्ण कितने होते हैं। तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि उदित वर्ण होते कौन से हैं। तो यहां हमने बताया कि कु, चू, टू, तू, पु, ये आपके 5 वर्ग होते हैं। कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग, ठीक है। कवर्ग में 5 वर्ण होते हैं, चवर्ग में 5 वर्ण होते हैं, टवर्ग में 5, इसमें भी 5, इसमें भी 5। कुल मिला के सारे वर्णों को जोड़ते हैं तो हमारे 25 वर्ण हो जाते हैं टोटल। कितने वर्ण हो जाते हैं? 25।
और यही हमारे स्पर्श वर्ण हैं, क्योंकि इनको बोलते समय हमारी जिह्वा कहीं ना कहीं पर टच करती है, स्पर्श करती है, इसलिए नाम है इनका स्पर्श वर्ण। दूसरा नाम है उदित वर्ण, क्योंकि इस, इसमें जो उ लगा हुआ है उसकी संज्ञा हो जाती है, इसलिए नाम हो जाता है उदित वर्ण। क से लेकर के म तक के वर्णों को हम कहते हैं स्पर्श वर्ण, ये आपको ध्यान में रखना होगा। इसके अलावा और भी नाम है इसके, क्या नाम है वो भी आप समझ लीजिए, मैं यहां पर लिख देता हूं, ठीक है। इधर एक बार आप नहीं देखें, केवल इसको देखें अभी, स्पर्श वर्णों को। स्पर्श वर्णों को हम वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं, वर्गीय व्यंजन, इसको ध्यान रख लेना आप, वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं। इसके अलावा वर्ग पंचक भी कहते हैं इनको, क्या कहते हैं? वर्ग पंचक भी कहते हैं। इसके अलावा स्पर्श वर्ण तो कहते ही हैं। तो ये इनके नाम याद रखना है, वर्गीय व्यंजन कहते हैं, वर्ग पंचक कहते हैं, स्पर्श वर्ण इनको कहते हैं, उदित वर्ण इनको कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से स्पर्श वर्ण कौन से होते हैं आपके समझ में आ गया होगा। मैं इनको लिख करके भी बता सकता हूं, हालांकि आप सब जानते होंगे। जैसे मैं एक लाइन बता देता हूं, यहां पर कवर्ग का मतलब क्या है, देखो ये लिखा हुआ है कु, इसको आपको ध्यान में रखना है के वर्ग, के वर्ग। अब के वर्ग का मतलब क्या है? क, ख, ग, घ और ङ, ये आपका कवर्ग है। इसी तरह से आपको चवर्ग लिखना है, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, ऐसे करके पांचों लाइनों को बोलोगे तो एक लाइन में पांच वर्ण मिलेंगे, तो टोटल 25 वर्ण हो जाते हैं। क्लियर है यहां तक? देखिए, तो अब स्पर्श वर्णों से संबंधित आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। स्पर्श वर्णों की पूरी कहानी समझ में आ गई आपके। स्पर्श वर्ण 25 होते हैं, कादयो मावशाना स्पर्शा लाने याद रखनी है। क से म तक के वर्णों को स्पर्श वर्ण कहते हैं। ये आपके पांच वर्ग होते हैं स्पर्श वर्णों में, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग। इनका क्रम ये ही रहेगा, फिक्स है क्रम, निश्चित है। इनमें जो ऊ लग रहा है उसकी संज्ञा होती है, इसलिए इनको उदित वर्ण भी कहते हैं, ठीक है। अब मैं इसको मिटा देता हूं, एक बार अंतस्थ वर्णों की कहानी समझनी है आपको, यहां तक आप नोट कर लेना इसको। अंतस्थ वर्ण क्या है इनको समझ लेते हैं। अंतस्थ वर्ण चार होते हैं, इनको हम अर्धस्वर भी कहते हैं, अर्धस्वर, इनको हम अर्धस्वर भी कहते हैं क्योंकि ये स्वर के संयोग से बनते हैं। कैसे, अब होते कौन कौन से एक बार वो भी समझ लो। ये, वे, रे और ले, इनको हम कहते हैं अंतःस्थ वर्ण। देखिए ये, वे, रे, ले, इनको क्या कहेंगे भाई? अंतस्थ वर्ण कहते हैं। याद रख लेना अच्छे से, क्या कहते हैं? अंतस्थ वर्ण। इसके लिए एक संस्कृत में पंक्ति है यणोन्तस्था।
अंतस्थः, ऐसे यणोः अंतस्थः, ये पंक्ति है। इसका मतलब है कि यण वर्ण अंतस्थ हैं, यानी कि यण प्रत्याहार बनता है। इसमें क्या बनता है? यण प्रत्याहार बन जाता है। तो यण प्रत्याहार में चार वर्ण आते हैं, य, व, र और ल। इनको हम क्या कहेंगे? अंतःस्थ वर्ण कहेंगे। इसका नाम है दूसरा अर्धस्वर। क्या नाम है? अर्धस्वर। ऐसे आपको समझ लेना है। तो यहां आपको कौन कौन से वर्ण ध्यान रखने हैं? स्पर्श वर्ण क्लियर हो गए, अंतस्थ वर्ण आपको य व र ल ध्यान रखने हैं। इनको हम अर्धस्वर भी कहते हैं, ये आपको ध्यान रख लेना है। अंतस्थ वर्ण इसलिए इनको कहते हैं क्योंकि उच्चारण करते समय जो प्राणवायु होती है वो हमारे अंदर ही रह जाती है। ऐसे आप समझो, जब इन वर्णों का उच्चारण किया जाता है तो मुख के अंदर ही प्राणवायु रह जाती है, बाहर नहीं निकलती है, ऐसे। ठीक है, आगे चलें, यहां तक समझ में आ गया होगा क्लियर। अब चलते हैं ऊष्म वर्णों की तरफ। ऊष्म वर्ण भी आपके चार होते हैं। अब चार कौन कौन से होते हैं वो समझ लो आप। चार में आपके देखिए श, श, स और ह, ये हमारे चार ऊष्म वर्ण हैं, यानी तीनों प्रकार के श आ जाते हैं और एक ह इसमें प्लस होता है। इन चारों को हम क्या कहेंगे? ऊष्म वर्ण कहेंगे। ऊष्म वर्ण इसलिए कहते हैं इनको, उच्चारण करते समय जो हमारी प्राणवायु रहती है या हमारी वायु रहती है वो तीव्र गति से बाहर आती है और हल्की सी ऊष्मा भी आती है, यानी थोड़ी सी गर्मी भी आती है। आप बोल के देख सकते हो, कोई भी वर्ण इनमें से बोलिए तो तीव्र गति से वायु बाहर आएगी और थोड़ी सी गर्मी आएगी वायु के साथ में। ऐसे बोल के देखो, श, ह, स, स, ऐसे, ठीक है, ऐसे आप बोल के देख सकते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि स्पर्श वर्ण 25 कौन-कौन से होते हैं, अंतःस्थ वर्ण आपके चार कौन-कौन से होते हैं और इधर आपके ऊष्म वर्ण चार कौन-कौन से होते हैं। अब इसमें प्रत्याहार की बात करें तो शल प्रत्याहार बनता है। क्या बनता है? शल। इसलिए इसमें हम पंक्ति लिख सकते हैं संस्कृत में, शल ऊष्माण है, शल ऊष्माण है। ये पंक्ति आप ध्यान रख सकते हैं इसमें। तो आपको यहां तक बात क्लियर हो गई होगी, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको। तो इस तरह से हमारे टोटल वर्ण 33 हो जाते हैं। देखिए 25, 4 और 4। अब आप स्पर्श वर्ण समझ गए, अंतस्थ वर्ण समझ गए, ऊष्म वर्ण समझ गए, इनको किस किस नाम से जानते हैं वो समझ गए, कौन सा प्रत्याहार बनता है वो समझ गए। अब स्पर्श वर्णों में कौन सा प्रत्याहार बनेगा आप बता सकते हैं तो बताइए। स्पर्श वर्णों के लिए कौन सा प्रत्याहार बनेगा बताइए, कौन बताएगा? स्पर्श वर्णों के लिए प्रत्याहार बनेगा यय प्रत्याहार, ये वाला, ये जो प्रत्याहार है यय प्रत्याहार, ये स्पर्श वर्णों के लिए बनेगा। आप देख सकते हैं य से लेकर के य तक जाना है आपको, स्पर्श वर्ण इसमें सारे के सारे आ जाएंगे आपके। तो आपको याद रखना स्पर्श वर्णों के लिए यय प्रत्याहार है, अंतस्थ वर्णों के लिए यण प्रत्याहार है। ऐसे मैं लिख देता हूं दोबारा से, ऐसे यहां। और ऊष्म वर्णों के लिए शल प्रत्याहार है। कौन सा? शल प्रत्याहार। अब हमें लगता है कि इसमें कोई भी चीज आपकी नहीं बची है, आपको अच्छे से ये सब फिट करना है दिमाग में। इनको आप लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फोटो खींच सकते हैं, कुछ भी आप करिए, नोट्स बनाइए, कुछ भी करिए, बट समझ में आना चाहिए और दिमाग में ये बात फिट रहनी चाहिए। चलें आगे, चलिए। अब देखिए यहां पर आपने व्यंजन समझ लिए, स्वर समझ लिए। अब यहां पर एक बात आती है कि भाई स्वर कितने हैं, इसको कैसे ध्यान रखेंगे। तो यहां पर देखिए स्वरों की बात बता रहा हूं मैं आपको। स्वर देखो, इस तरह का हमारे प्रश्न बनता है कि स्वर कितने हैं। तो स्वर यदि हम Maheshvar sutra के हिसाब से बात करें तो हमारे नौ स्वर हैं Maheshvar sutra के हिसाब से। Maheshvar sutra के हिसाब से हमारे जो स्वर हैं वो नौ होते हैं। क्लियर है? और यदि हम बात करें संस्कृत वर्णमाला की तो स्वर होते हैं तेरह। संस्कृत वर्णमाला, यदि संस्कृत वर्णमाला की हम बात करें तो हमारे जो स्वर होंगे वो कितने होंगे? तेरह। ठीक है। इसके अलावा यदि हम बात करें पाणिनीय शिक्षा के अनुसार तो स्वरों की संख्या इक्कीस या बाईस होती है। किसके अनुसार? पाणिनीय शिक्षा के अनुसार। पाणिनीय शिक्षा के अनुसार हमारे जो स्वर होते हैं वो इक्कीस या बाईस होते हैं। तो देखिए यहां पर Maheshvar sutra के हिसाब से आपको नौ ध्यान रखना है, संस्कृत वर्णमाला के हिसाब से आपको तेरह ध्यान रखने हैं, पाणिनीय शिक्षा के अनुसार हमें स्वर इक्कीस या बाईस ध्यान रखने हैं। यदि एग्जाम में प्रश्न आता है स्वराः भवन्ति, देखिए आप स्वराः भवन्ति इस तरीका का यदि प्रश्न आता है तो इसका जो आंसर आपको करना होगा वो कैसे करना होगा। देखिए यदि ऑप्शन में इस तरह के ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि नौ आ गया, तेरह आ गया, इक्कीस आ गया और यहां पर बाईस आ गया, ठीक है, ऐसे ये आपके ऑप्शन आ गए, तो इनमें से आपको आंसर ठीक करना है। तो बताइए कौन सा आंसर आपका सही होगा इस प्रश्न का, बताइए। आप टाइप करिए फटाफट आंसर कि इसका आंसर क्या होगा और क्यों होगा। यदि इस तरह का यदि प्रश्न आता है और ऑप्शन में नौ और तेरह दोनों ही दे रखे हैं तो आपको आंसर नौ करना है। क्या करना है? नौ। यदि नौ नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तेरह करना है। कितना करना है? तेरह। यदि ऑप्शन में नौ नहीं दे रखा है तो, यदि दोनों ही नहीं है तो यह प्रश्न बदल जाएगा। फिर प्रश्न पूछा जाएगा पाणिनीय शिक्षा के अनुसार स्वर कितने होते हैं, तो आपको इक्कीस या बाईस मिलेगा ऑप्शन में, आपको इस तरह से मिलेगा फिर इक्कीस या बाईस, तो आपको इक्कीस या बाईस करना है, कोई इसमें संशय नहीं है। तो अब आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि स्वरः भवन्ति इसके लिए कैसे आंसर आपको देना होगा। चलिए यहां तक की बात आपको क्लियर हो गई होगी, एकदम अच्छे से समझाऊंगा मैं पूरा का पूरा वर्ण विचार। इसमें आपको जो भी बातें हैं, जो भी डाउट हैं वो आप पूछ सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहां तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
यदि आपको कोई भी डाउट है, किसी भी तरह का सवाल है, तो आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में जाइए, अपना सवाल टाइप करो, निश्चित रूप से आपको सवाल का जवाब मिल जाएगा। चलें आगे, चलिए आगे चलते हैं। यहां तक समझ चुके हैं, अब आगे बढ़ाते हैं हमारी वर्ण विचार वाली कहानी को। चलिए चलिए दोस्तों आगे क्लास को बढ़ाते हैं। आपने अभी स्वर समझ लिए, व्यंजन आप समझ चुके हैं, कुल वर्ण कितने हैं वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। स्वर कितने हैं, व्यंजन कितने हैं, कुल वर्ण कितने हैं, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि हमने कहा कि स्वर आपके नौ होते हैं और व्यंजन आपके तैंतीस होते हैं। इन दोनों को जोड़ने पर बयालीस उत्तर आता है, तो ये आपके कुल वर्ण हो जाते हैं। यहां तक की बात हम आपको बता चुके हैं। हम बात कर रहे हैं माहेश्वर सूत्रों के अनुसार। आगे हम पाणिनीय शिक्षा के अनुसार बात करेंगे, उसमें अलग मामला है, वो आपको अलग से हम सेपरेट वीडियो में बताएंगे। अब इनके अलावा भी कुछ वर्ण और होते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उनको समझना बहुत जरूरी है। एक होता है अयोगवाह। अयोगवाह का एक प्रसंग आता है, अयोगवाह का एक प्रसंग आता है, इसको भी समझना बहुत जरूरी है। देखिए सबसे पहले तो आप ये समझिए कि अयोगवाह, अब चलिए दोस्तों यहां पर हम समझते हैं कि अयोगवाह क्या है, ठीक है। अयोगवाह क्या होता है ये अपने को समझना है। तो अयोगवाह के लिए आपको ध्यान रखना है कि ऐसे वर्ण जिनका माहेश्वर सूत्रों में योग नहीं है, कहीं पर भी जिक्र नहीं है, फिर भी संस्कृत की भाषा के अंदर उनका प्रयोग किया जाता है, उनको हम अयोगवाह वर्ण कहते हैं। आपको पता है कि कुछ वर्ण ऐसे भी अब बच गए अभी तक जिनका जिक्र अभी तक माहेश्वर सूत्रों में कहीं पर भी नहीं हुआ, फिर भी उनका प्रयोग हम भाषा के अंदर तो करते हैं, भाषा में उनका वहन किया जाता है, वो भाषा को लेकर के जाते हैं जिनका योग नहीं है, तब नाम है अयोगवाह। ठीक है, ऐसे आप समझ सकते हैं। जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूं, जैसे कि अनुस्वार है या विसर्ग है। अब बताइए आप, विसर्ग जो है आपका वो कहीं है क्या माहेश्वर सूत्रों में? नहीं है, तो ये आपका कहलाएगा अयोगवाह। तो चलिए सबसे पहले तो आप लिखिए, नोट करिए यहां पर कि अयोगवाह होता क्या है। ठीक है, आप इसको नोट कर लें अच्छे से, क्योंकि ये आपको बाद में समझ में आएगा। लिखिए यहां पर, वे वर्ण, वे वर्ण जिनका माहेश्वर सूत्रों में, जिनका माहेश्वर सूत्रों में योग नहीं है, ठीक है, लेकिन संस्कृत भाषा में प्रयुक्त होते हैं, अयोग वाह वर्ण कहलाते हैं, अयोगवाह वर्ण कहलाते हैं। तो ये देखिए आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि ऐसे वर्ण जिनका Maheshvar sutra में कहीं पर भी योग नहीं है। आप देख सकते हैं Maheshvar sutra के अंदर हमने आपको Maheshvar sutra पढ़ाए थे तो उस समय आपने देखा होगा कि कहीं पर भी इनका आपको योग नहीं मिलेगा, ठीक है। तो उनको हम कहेंगे अयोगवाह वर्ण। बात समझ गए। यदि आप संस्कृत में लिखना चाहें तो संस्कृत में भी लिख सकते हैं। कैसे? अनुच्चारिता अपि ये प्रयोगम निर्वाहन्ति, लिख सकते हैं आप संस्कृत में अनुच्चारिता, अनुच्चारिता अपि ये प्रयोगम निर्वाहयन्ति, निर्वाहयन्ति ते अयोगवाहा। अनुच्चारिताः अपि यानी अनुच्चारिता न उच्चारिताः अपि, उच्चारित नहीं होने पर भी या इनका समावेश नहीं होने पर भी ये प्रयोगम निर्वाहयन्ति, जिनका प्रयोग किया जाता है उनका नाम अयोगवाह है। ऐसे आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, यदि आपसे कोई पूछे कि भाई अयोगवाह कितने हैं, अयोगवाह कितने हैं, तो आपको बता दें कि अयोगवाहों की संख्या फिक्स नहीं है, यानी कि इनकी संख्या फिक्स नहीं है, अर्थात निश्चित नहीं है फिक्स संख्या। अयोगवाहों की संख्या एकदम फिक्स नहीं है कि इतने अयोगवाह होते हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन प्रयोग के आधार पर हम इनको कह सकते हैं कि चार प्रकार के होते हैं, क्योंकि हम प्रयोग में चार प्रकार को ही काम में लेते हैं, इसलिए हम केवल चार प्रकार के अयोगवाहों को ही हम समझते हैं, उन्हीं का प्रसंग हमें मिलता है। तो आप लिखेंगे आगे कि मुख्य रूप से चार अयोगवाहों का ही प्रयोग किया जाता है, या आप लिख सकते हैं कि चार प्रकार के अयोगवाहों का प्रयोग देखा जाता है। लिखिए, मुख्य रूपेण चार प्रकार के का अयोगवाह वर्णों का, अयोगवाह वर्णों का प्रयोग प्राप्त होता है, ठीक है। ऐसे तो चार प्रकार के अयोगवाह कौन-कौन से हैं वो हम आपको बताते हैं। चलिए यहां तक आप लिख लें, अच्छे से समझ लें, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं। चलें आगे, चलिए अब आगे चलते हैं। आपको हम अयोगवाह बताते हैं कि अयोगवाह कौन-कौन से होते हैं। जो चार अयोगवाहों की हम बात कर रहे हैं वो अयोगवाह कौन से हैं, चलिए देखते हैं। अयोगवाह नंबर एक, सबसे पहले अयोगवाह आपको समझना है अनुस्वार।
अनुस्वार एक, अनुस्वार सब जानते हैं, अनुस्वार किसी भी स्वर के बाद में प्रयुक्त होता है। जैसे हमने कहा कि रामम, तो ये जो स्वर है आपका मैं में ए है, उसके बाद में लग रहा है मैं, तो रामम, इस तरह से जो बिंदी दिख रही है ये अनुस्वार है। बात समझ गए। ऐसे हमारा दूसरा है विसर्ग। विसर्ग, विसर्ग आपका इस तरह से लगता है, आप जानते ही हैं स्वर के बाद में दो बिंदी लगती हैं, उसको हम विसर्ग कहते हैं। तो एक हमारा अयोगवाह हो गया अनुस्वार, दूसरा हो गया विसर्ग, और तीसरा हो गया अर्धविसर्ग। अर्धविसर्ग, अर्धविसर्ग। अब अर्धविसर्ग जो है इसकी दो स्थिति है। अर्धविसर्ग की स्थिति कितनी है? दो। तो पहला है इसमें जिह्वामूलीय, जिह्वामूलीय। देखो अर्धविसर्ग क्या होता है, पहले तो आप एक, एक बार ये समझ लो। जैसे कि ये आपके विसर्ग हैं, मैंने थोड़ा सा इसको दीर्घ बना दिया है, अब इसको हम आधा काट देंगे बीच में से, ऐसे काट दिया। अब इसमें से हम ऊपर वाले हिस्से को हटा देंगे क्योंकि हमें आधा आधा लेना है, और इधर से हम हटा देंगे इस वाले हिस्से को, नीचे वाले को। अब बच गया हमारा आधा हिस्सा। तो देखो इस तरह से बचा हुआ है आधा, एक तो ऐसे बच गया आपका और एक हिस्सा ऐसे बच गया। ये जो कंडीशन बनी है आपकी आधे की, ये इस तरह की जो हमारी स्थिति बन रही है, ये इसको कहते हैं अर्ध विसर्ग। क्या कहते हैं? अर्ध विसर्ग। ऐसे समझ लो आप इसको, क्या कहेंगे इसको? अर्ध विसर्ग कहेंगे। आपको शायद पहले पता है या नहीं पता नहीं, लेकिन इसको हम अर्ध विसर्ग कहेंगे। और ऐसे बने वो अर्ध विसर्ग, विसर्ग को काटने के बाद बने हैं। तो अर्ध विसर्ग की दो स्थिति है, एक तो जिह्वामूलीय। जिह्वामूलीय हम कब कहेंगे? जिह्वामूलीय कहेंगे कि ये जो आधा विसर्ग है, ये आधा विसर्ग यदि क और ख से पहले लगा हुआ है, क और ख से पहले यदि प्रयुक्त हो, प्रयोग में हुआ है, तो आप समझ लेना इसका नाम है जिह्वामूलीय। इसको हम कहेंगे जिह्वामूलीय। क्या कहेंगे? जिह्वामूलीय। जैसे कि राम खनति, राम खनति, ऐसे। और दूसरी स्थिति है इसमें उपधमानीय। उपधमानीय, उपधमानीय के लिए यदि ये आधा विसर्ग पे और फे से पहले लग जाए तो इसका नाम हो जाएगा उपधमानीय। इतना ध्यान रखना है आपको बस, ठीक है। जैसे कि राम पठति, ऐसे बना सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे पठति, देखिए यहां पर पे से पहले आपका अर्धविसर्ग लगा है तो राम पठति इस तरह से हम लिख सकते हैं। तो यहां पर जिह्वामूलीय समझ में आ गया, उपदमानीय समझ में आ गया। क ख से पहले आधा विसर्ग लगा हो तो उसका नाम जिह्वामूलीय होगा, प फ से पहले आधा विसर्ग लगा हो तो उसका नाम उपदमानीय होगा। हम तीन समझ चुके हैं, अनुस्वार, विसर्ग, अर्धविसर्ग, ठीक। अब हमारा चौथा है यम।
चौथा यम समझना है, यम क्या समझना है? यम। यम बहुत ही महत्वपूर्ण है, एकदम इंपॉर्टेंट है ये यम। यम संख्या की दृष्टि में चार होते हैं। कितने होते हैं? चार। वैसे तो इनकी संख्या लगभग सौ हो सकती है। यम की जो संख्या है लगभग सौ संभव है। कितनी है? सौ संभव है, लेकिन प्रयोग में जो मिलते हैं पाणिनीय शिक्षा के अनुसार केवल चार को ही स्वीकार किया गया है। कितने को? चार को ही स्वीकार किया गया है। तो आपको यम चार ध्यान रखने हैं। कितने? चार। चलो अब मैं इसको साफ कर देता हूं, आगे मैं आपको यम बताऊंगा कि यम चार कौन से होते हैं और यम होता क्या है वो आपको समझाऊंगा। यहां तक आप नोट कर लीजिए इसको। अब चलिए दोस्तों, यहां पर मैं आपको यम समझाता हूं कि यम क्या होते हैं। ठीक है, अभी हमने आपको देखिए यहां पर बताया था, एक तो अनुस्वार बता दिया, इसके बाद में विसर्ग बता दिया, इसके बाद में अर्धविसर्ग बता दिया, ठीक है, और अब चौथा हम बता रहे हैं यम। अब यम, अब यम समझिए आप, यम क्या होता है। यम का मतलब है, देखो मैं सीधा सा बता रहा हूं बिल्कुल एकदम आसान तरीका से। ये एक सूत्र बताया मैंने, एक ट्रिक है ये यम की। यम की क्या है? ये ट्रिक है। कैसे समझते हैं इसको देखिए, यम की ट्रिक है ये। इसका मतलब है कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण हो और इसका डबल रूप यदि है सामने, बराबर में डबल रूप भी है, यानी कि डबल रूप दिया हुआ है, इसके बाद में यदि पंचम वर्ण है, समझना बात को, यदि पंचम वर्ण दिया हुआ है किसी भी वर्ग का पंचम हो सकता है। जैसे हमारे पांच वर्ग होते हैं, किसी भी वर्ग का आपका यहां पर पंचम वर्ण हो सकता है और यहां पर किसी भी वर्ग का पहला हो सकता है, दूसरा हो सकता है, तीसरा हो सकता है, चौथा हो सकता है, लेकिन पांचवा नहीं हो सकता, पांचवा इधर मिलेगा। ऐसे ही यहां पर डबल रूप मिलेगा आपको, जैसे यहां क है तो क का डबल रूप यहां मिलेगा, यहां ख है तो ख का डबल रूप साथ में मिलेगा आपको। उदाहरण से समझ में आ जाएगा। तो यहां पर कहने का मतलब है, तो यहां पर जो आपका डबल रूप है, उस डबल रूप में जो सेकंड वाला रूप है आपका, सेकंड वाला जो रूप है, सेकंड वाला जो रूप है उसको कहते हैं यम। देखिए एकदम सरल तरीका है ये समझने का, यानी कि जो वर्ण रिपीट हो रहा है, रिपीट होने वाले वर्णों में जो सेकंड वाला वर्ण होगा उसको हम कहेंगे यम। लेकिन ध्यान रखना है कि बीच में स्वर नहीं होना चाहिए, बीच में स्वर नहीं हो, मध्य में स्वर नहीं होना चाहिए। मध्य में स्वर होगा तो वो आपका यम नहीं कहलाएगा। अब देखो यम हमने कहा कि स्वसंभव हो सकते हैं, क्योंकि यहां पर जैसे कि कोई भी वर्ग का पहला हो सकता है, पांच वर्ग होते हैं तो कोई भी हो सकता है, चवर्ग, टवर्ग, कवर्ग, पवर्ग कोई भी हो सकता है, दूसरा कोई भी हो सकता है, यहां भी कोई भी हो सकता है, यहां भी आपका किसी वर्ग का पंचम हो सकता है। लेकिन पाणिनीय शिक्षा में केवल चार ही स्वीकार किए गए हैं। अब वो चार कौन से हैं, आप चार को लिख लीजिए और चार को ही समझ लीजिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए पलिक कनी, पलिकनिः। एक तो पहला ये आपका यम है, यम का उदाहरण बता रहा हूं पहला पलिकनिः। देखिए यहां पर हमने कहा कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, उसके बाद में उसी का डबल रूप मिलेगा। तो यहां पर देखिए के मिल गया हमें, देखो यहां पर के और फिर यहां भी के, डबल रूप मिल गया कि नहीं मिल गया बताइए। तो डबल रूप मिल गया। हमने कहा कि डबल रूप में सेकंड वाला रूप, ये सेकंड वाला रूप, इसको कहते हैं यम। सेकंड वाले रूप को क्या कहेंगे? यम। क्या कहेंगे? यम। क्लियर है? ऐसे ही दूसरा उदाहरण देखिए, दूसरा उदाहरण है आपका चखनतुहु, आधा ख फिर आधा ख फिर नतुहु, ऐसे ये आधे ख दोनों, चखनतुहु चखनतुहु। तो ये पहला वाला ख, ये दूसरा वाला ख, तो दूसरे वाले ख को क्या कहेंगे? यम। तो सेकंड वाला जो ख है आपका यम होगा। देखो डबल रूप है ये, यानी हमने कहा कि डबल होना चाहिए, एक दो तीन चार का डबल हो सकता है, पहले का डबल मिल गया साथ में ख का डबल, ये ख यानी कि इसका डबल रूप है, ख का ये दूसरा ख, क का दूसरा ख, ऐसे। आगे है अग्नि ही, तीसरा उदाहरण है अग्नि ही। अब इसमें भी दो ग हैं तो दूसरा वाला ग यम कहलाएगा। और लास्ट आपका घगनन घनन घनंतुहु, ऐसे लिख सकते हैं आप, देखिए घग्नंतुहु, घग्नंतुहु, घघनंतुहु, ये दो घ हैं, घ घड़ी वाला, ये घ, ये दूसरा घ, ठीक है, तो घग्नंतु हो जाएगा। तो ये वाला आपका यम कहलाएगा, दूसरा वाला क्या कहलाएगा? यम। तो इस तरह से आपको चार उदाहरण याद रखने हैं यम के, पलक पलिकनिः, अग्निः, चखनतुः, घनंतुः, इस तरह से आपको ध्यान रखने हैं, घनंतुः। तो ये आप यहां तक समझ गए कि अनुस्वार क्या है, विसर्ग क्या है, अर्धविसर्ग, यम क्या है, यहां तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब केवल एक बात और समझनी है बस, आगे यहां पर बता देता हूं मैं, एक और है दुस्पृष्ट, दुस्पृष्ट वर्ण और होता है एक, देखिए एक वर्ण और होता है दुस्पृष्ट, बस इसके साथ ही हमारा ये पूरा चैप्टर आज का हो जाएगा कंप्लीट। अब दुस्पृष्ट क्या होता है देखिए, दुस्पृष्ट के लिए मैं आपको बता रहा हूं एक एकदम सीधा सा तरीका। स्वर दोनों तरफ स्वर रहेगा और बीच में आपका डे रहेगा, ऐसे समझो आप, डे या ढे, ठीक है, और इधर भी स्वर रहेगा, यानी कि इधर भी स्वर और इधर भी स्वर, बीच में क्या रहेगा आपका डे या ढ। तो इस डे के स्थान पर या ढ के स्थान पर ड़े हो जाता है, ड़े, उसको कहते हैं दुस्पृष्ट। किस तरह से होता है वो? इस तरह से होता है, देखिए इस तरह हो जाता है, ऐसे लिखते हैं इसको, ऐसे समझ लो आप तो, ऐसे ऐसा आपने देखा होगा। वैसे ये वैदिक प्रक्रिया के अंदर चलता है, ठीक है, सामान्य रूप से लौकिक में नहीं चलता है। तो इस तरह आप समझ गए हो कि स्वर के बाद में आपका क्या हो, ड या ढ हो, और इसके बाद में भी आपका स्वर हो, यानी दोनों तरफ स्वर हो, ड और ढ के दोनों तरफ यदि स्वर हो तो ड और ढ के स्थान पर ड़ हो जाता है, यानी कि दुष्पृष्ट हो जाता है। क्या हो जाता है? दुष्पृष्ट हो जाता है। ये आपको समझना है। कैसे? उदाहरण देखिए, वैदिक प्रक्रिया है, जैसे कि ई डे एक उदाहरण है, ई डे, तो यहाँ पर देखो ई, ये डे और ये ए, तो यहाँ पर इस नियम के हिसाब से यहाँ पर हम इसको कर देंगे ड़ इस तरीका से, और ये ए लग जाएगा इसमें, ईड़, ईड़े, तो ईड़े बन जाएगा, ईड़े, ईड़े, ईड़े है, ईड़े, इस तरह से बनेगा, ई डे था, ईड़े बन जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो ये आपको समझना है, बस केवल इतना ही समझना है कि द्विस्पृष्ट क्या होता है, बस। अयोग वहा आप समझ चुके हैं पूरे के पूरे।
तो दोस्तों आज भाग क्या होते हैं?
अयोग इस क्लास में हमने आपको बताया कि Maheshvar sutra के हिसाब से वर्ण कितने होते हैं, कौन-कौन से वर्ण स्वीकार किए गए हैं, स्वर कितने होते हैं, व्यंजन कितने होते हैं, यम वर्ण कौन से होते हैं, यम वर्ण कितने होते हैं, अयोग वहा कौन-कौन से होते हैं और द्विस्पृष्ट वर्ण क्या होता है। इनमें से निश्चित रूप से आपका प्रश्न बनता है। इसमें कोई भी डाउट यदि है आपको, किसी भी तरह का यदि शंका है आपकी किसी भी तरह की, तो आप सवाल पूछ सकते हैं, निश्चित रूप से सवाल का जवाब मिल जाएगा आपको, ठीक है। अब अगली क्लास में मैं आपको बताऊंगा पाणिनीय शिक्षा के अनुसार क्या माना गया है, वर्णमाला पाणिनीय शिक्षा में किस तरह से मानी गई है, उसमें कितने वर्ण होते हैं, स्वर कितने होते हैं, व्यंजन कितने होते हैं, पूरी डिटेल उसमें मैं आपको बताऊंगा, विस्तृत जानकारी उसमें आपको मिलेगी। नेक्स्ट क्लास का इंतजार करें, इस क्लास को अच्छे से देखें और क्लास यदि अच्छी लगती है तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। अभी फटाफट जाइए, मोबाइल एप्लीकेशन पर हमने टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट की हुई है, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ही सस्ती है, एक सौ पचास रुपये यानी कि डेढ़ सौ रुपये के अंदर आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी। उसमें आपको टॉपिक बाय टेस्ट मिलेंगे, टेस्ट दीजिए, आपको पता लगेगा कि आपकी तैयारी कितनी है, ठीक है। और हमारा पूरा second grade का कोर्स यदि आप लेना चाहते हैं तो पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा, अ, साढ़े ग्यारह सौ रुपये में, कोई ज़्यादा नहीं है, आपको अच्छे से हर टॉपिक समझ में आएगा। तो अभी जाइए प्ले स्टोर पर, हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है मिशन संस्कृत ज्ञान, अभी डाउनलोड करो और कोर्स को ज्वाइन करें, अपने दोस्तों को सबको शेयर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फायदा हो।
और इस बार।
एक सीट अपनी पक्की करो, बस सिलेक्शन प्राप्त करना चाहते हो तो फटाफट जुड़ जाइए। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद सबके लिए। सर्वेभ्यः नमः।